Suprabhat boys and girls, Prisha IAS coaching Karol Bagh New Delhi की ओर से आपका हार्दिक अभिनंदन है। और ये क्लास जो आप लोगों के रिक्वेस्ट पे लाई गई है, दैट इज़ टेस्ट सीरीज, क्योंकि कमिंग संडे को BPSC का पेपर है, तो आप लोगों की भारी डिमांड थी कि BPSC के अनुरूप टेस्ट सीरीज़ लाई जाए, पढ़ाई जाए। तो आपके सामने BPSC का टेस्ट सीरीज़ मैं कुछ क्वेश्चंस आपके सामने रखूंगा और ये आपसे अपेक्षा करूंगा कि Prisha IAS का App डाउनलोड करें और उसके पेड और फ्री कोर्सेज को एंजॉय करें। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि जो लोग हमारे यूट्यूब के सब्सक्राइबर हैं और जो सब्सक्राइबर नहीं हैं उस वीडियो को देख रहे हैं, तो कृपा करके उसे सब्सक्राइब कर दें। हमारे 1700 के आसपास सब्सक्राइबर हैं और उससे कई गुना ज़्यादा अनसब्सक्राइब्ड क्लाइंट हैं जो उस वीडियो को देख के अपनी तैयारी करते हैं। बड़ी अच्छी बात है। उनसे मेरा, मेरी अपेक्षा है कि वो जो है सब्सक्राइब कर दें चैनल को, उसमें कोई आपका पैसा तो लगता नहीं। तो कृपा करके जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं और वीडियो देखते हैं वो सब्सक्राइब कर दें, जिससे काउंटिंग बढ़ जाए और कुछ नहीं। तो BPSC Test Series को के रूप में ये क्वेश्चंस हैं जो काफ़ी रिलेवेंट है, करंट अफेयर्स से जुड़े हुए हैं। हल्के क्वेश्चन है क्योंकि सीधा सीधा रहता है BPSC में क्वेश्चन पूछने का स्टाइल UPSC की तुलना में। पहला क्वेश्चन है, गुजरात के किन दो विरासत स्थल यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में जोड़ा गया है? तो इसमें जो है वडनगर है और मोढेरा में सूर्य मंदिर है। वडनगर तो मोदी जी का गृह स्थान है, तो इसमें जो है मोढेरा में सूर्य मंदिर और वडनगर दोनों, यानी डी आंसर इसका जो है सही है। अब देखिए कितना जल्दी ख़त्म हो गया ये क्वेश्चन BPSC का, और UPSC का क्वेश्चन होता तो अभी पहली लाइन में हम टिके होते। तो BPSC और UPSC में फ़र्क क्या है? BPSC में एसडीएम बनने के बाद 25 साल लगेगा घिसते हुए IAS बनने में, पूरी ज़िंदगी निकल गई। इसीलिए ये आसान है और UPSC टफ है। इसलिए आप आज मेहनत करिए UPSC की, तब जो है 25 साल बाद जो चीज़ मिलेगी वो आज ही मिल जाएगी। देखिए कितना बड़ा फ़र्क है। BPSC के एसडीओ, एसडीएम जो बिहार प्रशासनिक सेवा का है, उसको IAS बनने के लिए 25 साल एवरेज लगता है। यूपी में भी लगभग इतना ही है। अब आप सोचिए 25 साल आप उस जूनियर IAS के अंडर में झेलते रहते हैं, और अभी मेहनत करने की बात की जाती है तो आपको समझ में कम आता है, समझते हैं BPSC तो ठीक है, ठीक तो सब कुछ है, दुनिया में क्या गलत है। कोई सोने चांदी के कटोरा में खा रहा है वो भी पेट ही भर रहा है, और कोई जो है कागज़ के प्लेट में खा रहा है, पेट तो उसका भी भर रहा है। लेकिन ये आपको चूज करना है कि आपको बनना क्या है, करना क्या है। मुझे एक डायलॉग याद आता है, बड़ी प्रासंगिक और बहुत ही इम्पोर्टेंट और मीनिंगफुल डायलॉग है कि जिस व्यक्ति ने जीवन में खाना खाने और कपड़ा पहनने की प्राथमिकताओं पर झूलता रहता है, वो जीवन में कभी जो है कुछ कुछ रिमार्केबल नहीं कर पाता। रिमार्केबल नहीं कर पाता मतलब ज़िंदगी जी लेता है लेकिन कुछ सिग्निफिकेंट जो है उसको मिलता नहीं है, क्योंकि उसकी प्रायोरिटी जो है कपड़ा जूता अच्छे से पहनना और खाना खाना। अभी खाना खाया होगा उसके बाद की प्लानिंग कर रहा होगा कि शाम को कहाँ कैसे क्या बनेगा। तो कृपा करके आप इस चीज़ को याद रखें कि प्राथमिकता जो जीवन में है, पहले आप I S P S की तैयारी करें ना करें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, परंतु आपको मेरी सलाह है कि ये जो खाना और कपड़ा पहनने का जो प्रायोरिटी है इसको बदल दीजिए। अगर आप अपना अपना खुद का विकास, आर्थिक विकास, सामाजिक विकास करना चाहते हैं तो। तो देखिए कितना आसान है। ऐसे ही क्वेश्चन आता है BPSC में, तो तब BPSC के मैंने बताया कि 25 साल लगेगा IAS बनने में, है। 25 साल बाद बन भी जाएंगे तो बैच मिलेगा उस समय का 2-4 साल कम। अगर 2000 बैच में BPSC निकाले हैं तो 2025 में आपका नंबर आ जाएगा, तो बैच 2000 IAS का नहीं रहेगा, वो होगा 17-18, 2017-18 का। सोचिए कितना जूनियर बच्चे के पैरेलल आपको, तो ये फ़र्क है भाई, तो इसीलिए क्वेश्चन हल्का है। तो 25 साल बाद आप IAS बनेंगे तो आपको ये सब चीज़ें शायद पता नहीं रहती। बीपीएस बिहार प्रशासनिक सेवा का अधिकारी कभी कलेक्टर नहीं बन सकता जब तक कि भारतीय प्रशासनिक सेवा में प्रमोशन ना हो जाए। आप सोचिए, आप कलेक्टर बनिएगा तब तक बूढ़े हो चुके होंगे आप 55 साल की एज में, और आपका बेटा अगर IAS में आया होगा तो आपका बॉस बन के बैठ जाएगा उसी ऑफिस में। तो ये है हल्का और टफ का। तो पहले का आंसर हो गया ए एंड बी, दोनों को जोड़ा गया है। ये हाल ही में वीर गार्जियन 2023 द्विपक्षीय हवाई अभ्यास इन दो देशों के बीच, ये 2022 होगा, 23 कैसे हो सकता है।
तो ये हुआ है भारत और जापान के बीच, ये सही है। उसके बाद नौ विकसित क्रायोमेस तकनीक किसके भंडारण, कोरल लार्वा के भंडारण को minus one ninety six degree Celsius इतना पर सक्षम बनाता है? तो इसका आंसर है कोरल लार्वा। टेक्निक का नाम याद रखिएगा, क्रायोमेस टेक्निक है। और कोरल लार्वा के स्टोरेज को जो इतना टेम्परेचर पे उसको जो है कॉम्पिटेंट बनाता है। चौथा देखिए, अभी सीधा सीधा है, हाल ही में सूर्य किरण सैन्य अभ्यास किस किस देशों के बीच संपन्न हुआ? तो ये ये जो है भारत और नेपाल है इसका आंसर। माने कहने का मतलब है कि इसमें पढ़ने पढ़ाने लायक कोई खास चीज़ नहीं रहती, लेकिन ये इंफॉर्मेटिव रहता है कि आपको पता रहे कि क्या-क्या देश में हुआ है और क्या-क्या चल रहा है। उसी तरीके से एक क्वेश्चन है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ने प्रोजेक्ट चीता के तहत जो चीतों को अफ्रीका से भारत में स्थानांतरित करने के लिए किसके साथ एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किया? तो इसमें इसका सारा खर्चा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन बियर किया है, याद रखिएगा क्योंकि ये बड़ा बर्निंग रहा है इस साल। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने इसका जो भी एक्सपेंडिचर है उसको सीएसआर के तहत दिया है, ये वाला। जस्ट ट्रांजिशन इनिशिएटिव के संबंध में कौन सा तथ्य सही है? जस्ट ट्रांजिशन इनिशिएटिव, तो ये कह रहा है दक्षिण अफ्रीका और केन्या के द्वारा समावेशी तरीके से प्लास्टिक प्रदूषण को समाप्त करने के लिए जस्ट ट्रांसफर इनिशिएटिव की घोषणा किया है, ये सही है। यह घोषणा प्लास्टिक को चरणबद्ध ढंग से समाप्त करने के लिए है, ठीक है। इजराइल द्वारा तकनीकी सहायता प्रदान की गई है और ये चौथा जो तकनीक भूमिगत जल स्तर बढ़ाने हेतु सहायक है, ये नहीं है। इसका आंसर सातवें का ए, सिर्फ ये दोनों सही है, एक और दो। एक क्वेश्चन है, यूरोप में यूक्रेन पर रूस के आक्रमण के कारण हुए अभूतपूर्व संकट के बीच यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष ने फोर्ब्स की 2022 की दुनिया की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में किसको रखा है? तो उर्सुला वॉन डेर लेन को रखा है। ये जो है यूरोपीय आयोग के सबसे शक्तिशाली महिला है। एक लिस्ट तैयार होता है फोर्ब्स मैगजीन के तरफ से। नौवा है, नागालैंड के हॉर्नबिल महोत्सव भारत के किस पूर्वोत्तर राज्य से संबंधित है? नाम से ही लग रहा है नागालैंड। और तिरपनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पणजी गोवा में कौन तथ्य सही है? सही मिलान का चुनाव करें। सर्वश्रेष्ठ फिल्म का golden peacock award film I have electric dreams, best director का अवार्ड किसको मिला? बेस्ट फीमेल एक्टर और नो बेस्ट एक्टर का सिल्वर पीकॉक अवार्ड किसको मिला? तो इसको मुझे भी याद नहीं आ रहा, इसको चेक करना पड़ेगा मुझे भी। मेरे हिसाब से डी है इसका आंसर, लेकिन इसको हम छोड़ देते हैं इसलिए क्योंकि ये दिमाग से उतर रहा है कि किसको किसको मिला, लेकिन आप इसको मत छोड़िएगा। अगला क्वेश्चन है आर्टेमिसिनिन, जो हाल ही में खबरों में रहा। आर्टेमिसिनिन जो हाल ही में खबरों में रहा, किस रोग के विरुद्ध औषधि का एक कंपोनेंट है? तो कोरोना सुन के आप कहीं बार बार कोरोना की तरफ मत भाग जाइएगा, ये मलेरिया के लिए है। आर्टेसिनिन, आर्टेमिसिनिन। उसके बाद है ये एक सौ वन जीरो थर्ड संविधान संशोधन, ये किससे रिलेटेड है? ये जो कमज़ोर ई डब्ल्यू एस के लिए जो अभी सुप्रीम कोर्ट ने भी ओके किया है, ये इससे रिलेटेड है, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए। मिनिकॉय थुंडी बीच और कदमत बीच, जिन्हें ब्लू फ्लैग बीच सूची में जोड़ा गया है, ये जो है लक्षद्वीप में पड़ता है, ये नाम ध्यान रखिए। मिनिकॉय थुंडी बीच और कदमत बीच, ये ब्लू फ्लैग बीच सूची में जोड़ा गया है, लक्षद्वीप में है। चौदहवां कह रहा है कि ब्लू फ्लैग प्रमाणन के संबंध में कौन सा तथ्य सही है? तो blue flag certification foundation for environmental education द्वारा प्रदान किया गया एक लेवल है। यह तैंतीस कड़े पर्यावरण शैक्षिक सुरक्षा संबंधी और पहुंच संबंधी मानदंड का पालन करने के बाद ही प्राप्त किया जाता है। और ये जो है ब्लू फ्लैग प्रमाणन को समुद्री तटों, मरीन और टिकाऊ नौका विहार पर्यटन के पर्या के उच्च पर्यावरण गुणवत्ता मानकों के संकेतक के रूप में देखा जाता है, ये भी सही है। और ब्लू फ्लैग कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। तो ये चौदहवां का जो है सारे जो है सही है।
पंद्रहवा पे ये जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी ने व्यावसायिक खेती के लिए किस उत्पाद का आनुवंशिक रूप से संशोधित जीएम जेनेटिकली मॉडिफाइड किया है? तो ये सरसों है, जीएम जेनेटिकली मॉडिफाइड सरसों, ये वाला। ये कुछ मैच कराने का है इसको। तो मध्य प्रदेश में दुर्गावती टाइगर रिजर्व है, ये बात सही है। राजस्थान में रामगढ़ विषधारी है, दिल्ली में असोला भट्टी वन्य जीव अभ्यारण्य, उड़ीसा में सतकोसिया गॉर्ज है। इस सोलहवें का जो आंसर है वो डी है, सभी विकल्प सही है। और कूनो राष्ट्रीय उद्यान जहाँ चीतों को लाया गया वो मध्य प्रदेश में है, कूनो नेशनल पार्क। भौतिक विज्ञान का 2022 का नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में काम करने के लिए साझा किया गया किया गया है? तो क्वांटम मैकेनिक्स है इसका आंसर। ये कह रहा है कि खबरों में अभी हाल ही में एक जानवर माया नाम का दुनिया की पहली क्लोनिंग है। ये जो है आर्कटिक विल्ड आर्कटिक वुल्फ भेड़िया है ये जानवर जो है। बीसवा ये अस्ताना किस देश की नई राजधानी है जिसका नाम निवर्तमान राष्ट्रपति नूर सुल्तान नजरबायेव के सम्मान में 2019 में बदलकर नूर सुल्तान कर दिया गया था, वापस लाने के लिए कानून पर हस्ताक्षर किया गया है। ये कजाकिस्तान है, नई राजधानी इसकी डिक्लेयर हुई है। ये अनंत ताल लेक नई दिल्ली में इसको जो है राष्ट्रीय महत्व का स्मारक घोषित किया है, नई दिल्ली में है। एक है Terai elephant reserve. Terai elephant reserve जो है उत्तर प्रदेश में है। प्रोजेक्ट एलिफेंट, प्रोजेक्ट एलिफेंट के तहत सही मिलान कौन सा है? छत्तीसगढ़ लेमरू, तमिलनाडु अगस्त मलाई, उत्तर प्रदेश तराई हाथी अभ्यारण्य, मध्य प्रदेश बांधवगढ़। तो एक और दो और तीन, ये तेईस नंबर सवाल है। ये सॉरी डी, चारों सही है, बांधवगढ़ मध्य प्रदेश में है। असोला भट्टी वाइल्ड लाइफ में 1940 के बाद पहली बार तेंदुआ देखे गए, किस पहाड़ी श्रृंखला में अवस्थित है? ये अरावली है।
अरावली जो मध्य प्रदेश राजस्थान में है, नीलगिरी कर्नाटक में है, विंध्याचल यूपी और एमपी के बॉर्डर पे है, मन्नार साउथ में है। पच्चीसवा है रामसार कन्वेंशन। रामसार कन्वेंशन, इसके बारे में कौन सा कथन सही है? तो इस वेटलैंड्स कन्वेंशन और वेटलैंड्स भी कहा जाता है और इसका नाम रामसर सिटी के नाम पे रखा गया है। यूनाइटेड किंगडम वह देश है जहां रामसर स्थलों की अधिकतम संख्या 175 है। तो ये जो है एक दो तीन ये सही है, ये वाला चौथा गलत है। तो ये क्वेश्चन BPSC के लेवल का था और इस टाइप के क्वेश्चंस वहाँ रहते हैं, कॉम्प्लेक्स नहीं रहता है। लेकिन मेरा सुझाव ये है कि जब आप कॉम्प्लेक्स टेस्ट सीरीज पढ़ेंगे तभी जो है आप BPSC का वन लाइनर क्वेश्चन को समझ पाएंगे। तो डिटेल क्वेश्चंस जानने के लिए आप Prisha IAS का ऐप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करें, हैं, कनेक्ट करके डाउनलोड करें और वहाँ पे आपको डिटेल UPSC लेवल का टेस्ट सीरीज आगे मिलेगा। Thank you, thank you very much.